विश्व भर में कोरोना वायरस के प्रकोप को बढ़ता देख माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पूरे भारत में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया। ये लॉकडाउन 25 मार्च से स्टार्ट होकर 14 अप्रैल तक चलेगा। जी हाँ, 21 दिन के इस लॉकडाउन के बाद भारतवासी काफ़ी दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। इसी दिक्कतों को देखते हुए प्रधानमंत्री की एक अपील पर कि लोग बाग अपने से छोटे लोगों की मदद करें, इसको लेकर कई लोग आगे आ रहे हैं। जी हाँ, लॉकडाउन की स्थिति में प्रतिदिन मजदूरी कर पेट भरने वाले, छोटे कारोबार करने वाले और किराएदारों को परेशानी को देखते हुए भाजपा के नेताओं ने आगे आकर एक बड़ी पहल की है। गाजियाबाद के सांसद माननीय जनरल बीके सिंह के निर्देशानुसार महानगर अध्यक्ष गाजियाबाद राजीव शर्मा जी ने एक बड़ी पहल की है। संजीव शर्मा अपने कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर गरीब परिवारों को राशन व भोजन बंटवा रहे हैं। साथ ही वो अपने कार्यकर्ताओं से यह भी कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री राहत कोष में भी जितनी भी राशि हो सके उनसे वो जमा करवाएं। संजीव शर्मा के आह्वान पर भाजपा का प्रत्येक कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी गाजियाबाद के ऐसे हर घर की तलाश कर रहा है। यहाँ पर गरीबों को खाना नहीं मिल पा रहा, उन्हें भोजन व राशन मुहैया कराने का काम कर रहे हैं। यदि देखा जाए तो कार्यकर्ताओं की ऐसी एक्टिविटी और जागरूकता का सारा श्रेय महानगर अध्यक्ष संजीव शर्मा को जाता है, क्योंकि संजीव शर्मा की लोकप्रियता इतनी ज़्यादा है कि लोग उनकी किसी भी बात को नकार नहीं पाते और अब कार्यकर्ता पूरे दिल के साथ गरीबों की मदद करने में लगे हुए हैं। संजीव शर्मा ने भी अपने सभी कार्यकर्ताओं से निवेदन किया है कि कम से कम अपने आसपास के गरीब परिवारों की देखरेख जरूर करें, जिससे कि उन परिवारों को भूखा ना रहना पड़े। इस दौरान यहाँ पर मंडल अध्यक्ष लक्ष्मण रावत जी, खोड़ा मंडल उपाध्यक्ष इंद्रजीत डागर, जगदीश भट्ट, मुरारी साहू जी, जयपाल पुंडीर जी, पृथ्वी डागर जी, गोपी कश्यप जी, चौधरी खूबचंद जी, सुरेंद्र गुप्ता जी, अमित गहरवार जी, मुन्ना जोशी जी, शंकर खुलवे जी, हरिंद्र डागर जी, हेमंत जोशी जी, सोनू जोशी जी, विपुल सिंह जी, पंकज बिष्ट जी और कई कार्यकर्ता शामिल रहे, जिन्होंने लगभग 1700 खाने के पैकेट गरीबों में डिस्ट्रीब्यूट किए।